दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जिन्ग सुपर FTA बॉक्स पर फेवरिट एड करने का तरीका क्या है सही तरीका क्या है दोस्तों मैं अपने चैनल पर कुछ कमेंट्स पढ़ रहा था जिस पर की यह बताया जा रहा था कि फेवरिट एड तो हो जाते है लेकिन अगले दिन फिर वो अपने आप डिलीट हो जाते है या फिर वो चैनल दिखते नहीं है जो फेवरिट में एड किये गया है दोस्तों मैंने फेवरिट एड किया इसको चेक किया और चेक करने के बाद दोस्तों जो फेवरिट एड करने का सही तरीका है वो मैं आपको सेक्टप बॉक्स में दिखता रहा है फेवरिट केटेगरी में दोस्तों सबसे पहले करना क्या है आपको फेवरिट एड करने के दो तरीके हैं इन दोनों तरीके को जान लेना है यहां आप देख सकते हैं माई डिस टीवी लिखा हुआ है मेन्य बटन प्रेस करेंगे रिमोट आप देख सकते हैं काफी सारे चैनल्स यहां पर दिख रहा हैं लेफ्ट हैंड साइड में चैनल्स दिख रहा हैं और राइट हैंड साइड में आप देखें फेवरिट वन लिखा हुआ है और नीचे आप देख लें एड और डिलीट ओके बटन से होगा एडिट जो है जो सारे बटन्स जो होते हैं वह आपके remote में बने हुए हैं अब दोस्तों हम आपको कुछ movie channel को favorite मैट करके दिखाते हैं suppose करें कि movie channel की channel numbering जो होती है वो काफी अलग अलग होती है आपको एक जगा से दूसरे जगा यानि एक channel से दूसरे जगा सर्फ करने में काफी मुश्किल होती है सपोस करें कि बीफोर कड़क का चैनल नंबर दिखरा है 4034 अब आप रिमोट में 4034 टाइप करेंगे 4034 प्रेस करेंगे अब कितना याद रखेंगे आप तो इसके लिए अच्छा है कि आप फेबरिट लिस्ट बना लें और फेबरिट ल होस्तों मैं हूँ आपका दोस्त और के अब आपको बस रिमोट के और 17езде जहान ऊनल लिखा है इस पर आप सब्सक्राइब से रही है उपर से नीचे जो भी चनल आपको सेलेक्ट करना हम यहाप एक चनल ले रहा है वीफोर्यू कड़क हमने कर दिया रिमोट से ओके अब जैसे यह आप हमने ओके किया आप देख सकते हैं राइट हैं साइट में फेवरेट वन की लिस्ट बन गई और इसे वीफोर्यू मुवी चनल हमको देखने हैं उनको हम ले लेते हैं फेवरेट लिस्ट जैसे दिन चैट्थू है इसको भी अपने आप आप आपके फेवरेट लिस्ट में होते चले आएंगे देख सकते हैं काफी सारे चैनल्स हैं जो अलग-अलग हैं और जैसे G Bollywood हम ले लेते हैं जी Action ले ले लेते हैं, Cinema TV ले लेते हैं ये सारे चैनल्स हम ने कर दिये ऐड़ सभी मुवी के चैनल्स हम ले लेते हैं फेपिरिट लिस्ट में आप अब अपने इसाफि państwo दोस्तों चैनल कर सकते हैं जो भी आप चैनल से रखना चाहते हैं रहिए अब देखे दोस्तों जैसे यह आप से राइट हैंड सैट आएँगे यानि फेवान की लिस्ट में आएँगे जो भी चैनल से आपने सेलेक्ट किये हैं आप देख सकते हैं वो सारे channels, आपके favorite mayat होगे, इसके अलावा कोई extra channel नहीं दिखेगा, और यहां लिखाए दोस्तों, यहां पर वो सारे channels है, जो आपके setup box में है, यहां से हम channels अपने favorite list में डाल रहे हैं, यह देखलें, वापस से अगर आपको लगता है कि यह गलती से चैनल हमने फेबरिट लिस्ट में डाल दिया है वापस से आपको इसको बैक यानि कि यहां से हटाना है यहां से हटा के हटा देना है फेबरिट लिस्ट से तो आपको करना क्या है कि बस इसके बटन प्रेस कर देना है आप देखले बटन प्रेस करते ही अगर सारे चैन जहां All लिखा है वहाँ जा करके, Okay कर दें इस तरह के से आप Favorite List बना सकते हैं, यह देखें वापस से हमने Favorite List तैयार कर लिया अपना कुछ चैनल का है, जो हम selective चैनल जो देखना चाहते हैं यह माल लीजी इतने चैनल से जो कि हम Favorite List मेट करना चाहते थे, हमने कर लिया अब ध्यान से देखिए दोस्तों नीचे जो options दिख रहा है आपको उसमें blue button दिख रहा है save का तो आपको remote से blue button प्रेस कर देना है जैसे आप blue button प्रेस करेंगे saving information अब ये information जो है वो save हो गया मतलब आपके setup box ने favorite channel list को add कर दिया है अब हम back करके देख लेते हैं और इबार और back कर देते हैं तो ये test service का channel हमने background में लगा रखा है दोस्तों इसी पर हम आपको दिखा रहे है favorite list कैसे add कर सकते हैं अब देख लें दोस्तों remote में अब अगर आप channels बढ़ाते हैं आगे तो आप देख सकते हैं ये सारे channels आपको मिलेंगे अगर आप channels बढ़ाते है तो ये सभी channels से आपको दीखें लेकिन ये सभी channels जो वो है जो आपके setup box में है वो favorite वाले channels देख भी नहीं है क्योंकि अभी हमने favorite channels को आगे लिया ही नहीं है मतलब कि फेवरीट चैनल्स को जो फेवरीट बटन होता है उससे ओके किये नहीं जब तक आप फेवरीट बटन जो होता है रिमोट में वहाँ पर जा करके ओके नहीं करेंगे तब तक आपके फेवरीट चैनल्स आएंगे ही नहीं जैसे कि आप देख लिए remote में हम favorite बटन प्रेस करते हैं जैसे ही remote पे फेबरीट बटन प्रेस करेंगे दोस्तों फेबरीट की list आजाएगी ये देख सकते हैं आप ये फेबरीट की list आगे और ये channel background में चल भी रहा है देख सकते हैं दोस्तों आप कि जब आप remote में favorite बटन प्रेस करेंगे तभी आप फेबरीट चैनल को access कर सकते हैं remote में करना क्या है आपको की favorite बटन प्रेस कर देना है और किसी एक channel को ok कर देना है जैसे कि हम test service को ok कर देते हैं अब ये channel ok करने के बाद दोस्तों जब आप remote से आगे बढ़ेंगे तो केवल वही सारे channels आएंगे आप देख सकते हैं फिर से एक बार फेबरीट बटन प्रेस करते हैं तो वापस से आप वह सारे channels देख पाएंगे जो की आपके normal channels है तो फेबरीट के चैनल से देखने के लिए दोस्तों आपको फेबरीट बटन remote में प्रेस करना पड़ेगा तो ही आप देख सकते हैं अब आईए दोस्तों एक आपके फेबरीट चैनल से जो आपने फेबरीट लिस्ट में एड़ किये हैं उनको आप फेबरीट बटन यूज़ करके बार बार देख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है तो हम ले लेता है दंगल टू स्पोर्ट्स 18 खेल बीफोर यू कड़क मूवी प्लस टेस्ट सर्विस औ अब दोस्तों सेव करना है जैसा हमने पहले बताया आपको ब्लू बटन प्रेस कर दें यह सारे चैनल से होगें सेव और सेव कर लिया दोस्तों हमने इसको अब हम कर देते हैं अपने सेटप बॉक्स को बंद और फिर दुबारा चालू करके आपको दिखाएंगे कि क्या यह अब देख सकते हैं उनका ध्यान से एक बात देख लें सेटप बॉक्स कर लिया है स्टार्ट और रिमोट में हम प्रेस करने वाले हैं फेवरिट बटन जैसे फेवरिट बटन प्रेस करेंगे दोस्तों अगर सही तरीके से फेवरिट में चैनल एड़ हुए होंगे तो फिर यह आपका जो भी फेवरिट चैनल से उसके टेगरी में वह रहेंगे डिस्प्ले रहेंगे वह कहीं जाने नहीं वाले आप देख सकते हैं हमने कर दिया रिमोट फेवरिट बटन प्रेस और यही पांच चैनल से दोस्तों हमने जो आड़ किये थे और यह पांचों चैनल लेकन फ्रेस कर दें ताकि हमारी चैनल से जोड़े खेवरिया आप तक आसानी से पहुचती रहें वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद